नमस्कार दोस्तों, GENERAL LINE'S में आप सभी का स्वागत है। तो ये हम लोग जो pgt tgt के लिए प्रीवियस ईयर पेपर है भारतीय इतिहास का, उसको सॉल्व कर रहे थे। तो इसमें हम लोगों ने वैदिक काल के कुछ क्वेश्चन हम लोगों ने देख लिए थे। अब थर्टी फोर नंबर से स्टार्ट करेंगे। तो क्या है, समुद्र पर्यंत पृथ्वी के शासक को एकराट कहा गया है। तो किसमें कहा गया है? ऐतरेय ब्राह्मण में कहा गया है। क्या? समुद्र पर्यंत पृथ्वी के शासक को, ठीक है। नेक्स्ट है, इसमें क्या है, राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत सर्वप्रथम ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है। तो राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत कहाँ मिलता है? ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है, ठीक है। अधिकारों में वृद्धि के परिणाम स्वरूप अलग-अलग दिशाओं के राजा के नाम अलग-अलग होने लगे। समुद्र पर्यंत पृथ्वी के शासक को अर्थात जो राजा चारों दिशाओं को विजित कर लेता था उसे एकराट कहा जाता था। मध्य अन्य महत्वपूर्ण तथ्य क्या क्या है? मध्य देश के राजा क्या होते थे? राजा होते थे। पूर्व देश के राजा को क्या बोलता था? बोला जाता था सम्राट। पश्चिम देश के राजा क्या कहलाते थे? स्वराट। और उत्तर देश के राजा विराट और दक्षिण देश के राजा भोज होते थे, ठीक है। रामायण और महाभारत में उल्लिखित स्थलों की पुरातात्विक पहचान की गई है तो बीबी लाल द्वारा। रामायण और महाभारत में उल्लिखित स्थलों की पुरातात्विक पहचान किसने की है? बीबी लाल द्वारा की गई है। क्या था इसमें? रामायण और महाभारत में उल्लिखित स्थलों की पुरातात्विक पहचान जो है वो बीली, बीबी लाल द्वारा की गई थी। 1975-76 और 76-77 ईस्वी में उत्खनन से एक विश्वसनीय कालक्रम प्रकाश में आया। साथ ही इस स्थान पर प्राचीनतम बस्ती के विषय में जानकारी भी मिली है। अन्य तथ्य क्या है? उत्खनन में सबसे निचले स्तर से उत्तरी काली चमकीली मृदभांड एवं धूसर मृदभांड परंपरा के मिट्टी के बर्तन मिले हैं। धूसर परंपरा के कुछ मृदभांडों पर काले रंग की चित्रकारी भी मिलती है। यहाँ से प्राप्त मृदभांड श्रावस्ती, पिपरहवा और कौशाम्बी से प्राप्त मृदभांडों के समान है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत में उल्लिखित कुछ स्थलों का पुरातात्विक स्थलों से समीकरण किसने किया? तो किसने किया है? बीबी लाल द्वारा। अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि रामायण और महाभारत दोनों का किसने किया था? बीबी लाल द्वारा किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है, बोगाज कोई अभिलेख मिला है तो कहाँ से मिला है बोगाज कोई का? तुर्की में मिला है, ठीक है। इसमें क्या है, बड़ा महत्वपूर्ण अभिलेख है ये। ये चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व एशिया माइनर स्थित बोगाजकोई नामक स्थान से बोगाजकोई अभिलेख प्राप्त हुआ है। इस अभिलेख पर ऋग्वैदिक काल के देवताओं का उल्लेख, कौन-कौन से देवता हैं ऋग्वैदिक काल? इंद्र, वरुण, मित्र और ना, नासत्य का उल्लेख मिलता है। इससे ज्ञात होता है कि वैदिक कार्य ईरान से होकर ही भारत आए होंगे। इस अभिलेख को सबसे प्राचीन अभिलेख भी माना जाता है। नेक्स्ट है, एशिया माइनर से प्राप्त बोगाजकोई अभिलेख में जिन वैदिक देवताओं का आह्वान किया गया है तो कौन से हैं? इंद्र, इंद्र, नासत्य, मित्र, वरुण। तो ये डी हो जाएगा इसमें, ठीक है।
क्या था इसमें? एशिया माइनर स्थित बोगाजकोई से चौदहवीं शताब्दी ईसा पूर्व के कुछ अभिलेख मिले हैं। इनमें ऐसे राजाओं का उल्लेख आया है जिनके नाम आर्यों जैसे थे, जो संधियों के साक्षी और राजा रक्षा के लिए इंद्र, मित्र, वरुण और नासत्य देवताओं का आह्वान करते थे। नेक्स्ट है ऋग्वैदिक देवताओं का उल्लेख मिलता है, तो कहाँ पे मिलता है? बोगाजकोई अभिलेख में मिलता है। कहाँ पे है? तुर्की में। ऋग्वैदिक काल में अश्वत्थ वृक्ष किसे कहा जाता था? तो किसे कहा जाता था? पीपल को कहा जाता था। क्या? अश्वत्थ वृक्ष, ठीक है। ऋग्वैदिक काल में अश्वत्थ वृक्ष पीपल को कहा गया है। पीपल को संस्कृत में अश्वत्थ कहा गया है। भारतीय संस्कृत में पीपल देव वृक्ष है, जिसके सात्विक प्रभाव से अंतः चेतना पुलकित और प्रफुल्लित होती है। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य क्या है? स्कंद पुराण में वर्णित है कि अश्वत्थ पीपल के मूल में विष्णु, तने में केशव और शाखाओं में नारायण और पत्तों में श्रीहरि और फलों में सभी देवताओं के साथ अच्युत सदैव निवास कर, करते हैं, ठीक है। पीपल भगवान विष्णु का जीवंत और पूर्णतः मूर्तिवान स्वरूप है। अयोध्या का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो अथर्ववेद में मिलता है उल्लेख। अथर्ववेद क्योंकि लास्ट में बना है ना, देव जो वेद रही हैं उनसे अलग है, तो इसमें अयोध्या का उल्लेख मिल रहा था। बाकी जो स्टार्टिंग में जो मिला है वो मगध और अंग का मिला था। अयोध्या का सर्वप्रथम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है। अयोध्या को अथर्ववेद में ईश्वर का नगर बताया गया है और इसकी संपन्नता की तुलना स्वर्ग से की गई है। प्रोफेसर ब्रजवासी लाल मतलब बीबी लाल के अनुसार अयोध्या शब्द का उल्लेख अथर्ववेद के अलावा तैत्तिरीय अरण्यक में भी मिलता है। उनका कहना है कि इसके विस्तृत अध्ययन से इसका समीकरण मनुष्य के शरीर में किया जा सकता है। अन्य तथ्य क्या है? अथर्ववेद के कुल बीस भाग हैं। इसमें से पाँच हजार नौ सौ सतासी मंत्र और सात सौ इकतीस सूक्त हैं। अथर्ववेद के मंत्रों से जो पुरोहित यज्ञ संपादित करते हैं वो क्या कहलाता है? ब्रह्मा कहलाता है। जबकि ऋग्वेद का क्या कहला जाता था? होता कहा जाता था, ठीक है। यजुर्वेद का अथर्वयु और सामवेद का क्या कहलाता? उद्गाता, ठीक है। किस उत्तर वैदिक कालीन विचारक ने वेदों की महिमा का खंडन किया है? तो किसने किया है? कौत्स ने किया था, वेदों की महिमा का खंडन किया था, ठीक है। उत्तर वैदिक कालीन कौत्स ने वेदों की महिमा का खंडन किया है। इसके अतिरिक्त चार्वाक ने वेदों की कटु आलोचना की है। चार्वाक के अनुसार वेद अप्रमाणिक ग्रंथ हैं, अतः वेदों में वर्णित धर्म का विचार भी भ्रांतिमूलक है। चार्वाक के अनुसार धर्म मानव के कर्मों का लक्ष्य नहीं है। क्या धर्म है क्या अधर्म है, इसका पूर्ण उल्लेख वेद में मिलता है। ब्राह्मणों ने वेदों की रचना की है। उन्होंने अपने जीवन निर्वाह के लिए धर्म और अधर्म, पाप और पुण्य का भेद उपस्थित कर लोगों को ठगना चाहा है।
अन्य क्या है? पूर्ण कश्यप महान अक्रियवादी था। इसका मतलब कि कर्मों का कोई महत्व नहीं होता। तो पूर्ण जो कश्यप हैं ये क्या थे? अक्रियवादी थे और कर्मों में महत्व नहीं कर। मखली पुत्र गोशाल ने आजीवक संप्रदाय की स्थापना की और ये भी क्या थे? अक्रियवादी और नियतवादी थे। ठीक है, जो होना है वो हो के रहेगा, नियतिवादी। ठीक है, अजित केश काम्बलिन महान भौतिकवादी था। उसका चिंतन लोकायत या चारवाक परंपरा की पुष्टि करता था। तो अजित केश काम्बलिन थे, ये कौन से थे? चारवाक दर्शन के थे। ठीक है, ऋग्वेद के नवम मंडल के सभी सूक्त निम्नलिखित में से किस एक ही देवता को देवता परक है? तो सोम देवता को ये समर्पित है ऋग्वेद का जो नौवां मंडल है उसमें। ऋग्वेद में नवम मंडल में सभी सूक्त सोम से संबंधित है। सोम आर्यों का प्रिय प्रेय था, जिसे बाद में देवता की संज्ञा दे दी गई। यह आर्यों के आनंद और प्रफुल्लता का देवता बन गया। ऋग्वेद में इसकी उत्पत्ति सूर्य और विद्युत से मानी गई है। सोम वनस्पतियों का अधिपति माना गया है। ठीक है, ऋग्वेद में कुल दस मंडल है। अन्य तत्व देख लेते हैं, दस मंडल है। तो इसमें से किस मंडल को क्या क्या बोला जाता है? हर मंडल एक ऋषि कुल से संबंधित है। तो दूसरा मंडल किससे संबंधित है? ग्रत समझ से। तीसरा मंडल विश्वामित्र से संबंधित है, इसमें गायत्री मंत्र का जिक्र किया गया है। चौथा मंडल वामदेव से है, इसमें कृषि कृषि कार्यों है, कृषि से संबंधित मंत्र उल्लिखित है। पांचवा मंडल अत्रि है और छठवां मंडल भरद्वाज से संबंधित है। सातवां मंडल जो है वशिष्ठ से संबंधित है। ठीक है, इसमें ही दशराग जो युद्ध था उसका वो था उल्लेख। ठीक है, आठवां मंडल कण्व ऋषि कुल से संबंधित है। आठवां जो है कण्व ऋषि से है संबंधित। नौवां मंडल सोम देवता से संबंधित है और प्रथम और दसवां मंडल जो है विभिन्न ऋषियों के सूक्तों का संकलन। ये वैसे भी प्रथम और दसवें जो मंडल थे वो बाद में जोड़े गए हैं। ठीक है, नए हैं ये, नवीन है। ऋग्वेद का नवा मंडल जिस देवता को समर्पित है तो सोम देवता थे। ऋग्वेद के तृतीय मंडल की रचना की थी किसने? विश्वामित्र ने की थी। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट है ऋग्वेद का नदी सूक्त किस मंडल में है? तो दसम मंडल में क्या है? नदी सूक्त है। ठीक है, ऋग्वेद में कुल दस मंडल और दस सौ अट्ठाईस सूक्त है। दस सौ सत्रह सूक्त साकल में तथा ग्यारह सूक्त वालखिल्य में है। ऋग्वेद में दो से सात तक के मंडल प्राचीन माने जाते हैं। ऋग्वेद के दसवें मंडल में पचहत्तरवें सूक्त की रचना ही नदियों की सूक्ति के लिए की गई है। दसवें मंडल के पचहत्तरवें सूक्त को, ठीक है। नौ मंत्रों के इस सुंदर सूक्त में गंगा, यमुना, सरस्वती, पंजाब की प्रमुख नदियों, उत्तर पश्चिमी प्रांत की सीमा, कुभा मतलब काबुल नदी, स्वात, गोमल आदि उन्नीस नदियों के नाम है इसमें, ठीक है।
नेक्स्ट है, ऋग्वेद के किस मंडल में गायत्री मंत्र लिखा गया है? तो तृतीय मंडल में है। ऋग्वेद सबसे सर्वाधिक प्राचीन वेद है। गायत्री मंत्र ऋग्वेद में उल्लेखित है। इसके रचनाकार विश्वामित्र हैं। यह सूर्य देवता को समर्पित है। यह मंत्र ऋग्वेद के तृतीय मंडल में वर्णित है। वैदिक युग की सर्वाधिक प्राचीन संस्था कौन सी थी? तो विदत थी सब सर्वाधिक प्राचीन। कौन कौन सी थी? पहले तो तीन संस्थाएं थी ना, सभा, समिति और विदत। तो इसमें जो विदत थी वो सबसे प्राचीन थी। और सभा में स्त्रियों के लिए, महिलाओं के लिए मनाही थी, जबकि विदत में ले सकती थी भाग, ठीक है। विदत भारतीय आर्यों की प्राचीनतम जनसभा थी। इस सभा में पुरुषों के साथ महिलाएं भी सक्रिय भाग में लेती थी। सभा विदत में ले सकती थी लेकिन सभा में नहीं लेती थी, ठीक है, महिलाएं। यह ऋग्वैदिक कालीन सर्वाधिक महत्वपूर्ण सभा थी क्योंकि इसका उल्लेख ऋग्वेद में 122 बार किया गया, सर्वाधिक किया गया है, ठीक है। इसका उल्लेख देख लेते हैं। सभा क्या है? ऋग्वेद में इसका उल्लेख आठ बार मिल रहा है। विशिष्ट जनों की सभा थी। इसमें हमेशा जो मेन श्रेष्ठ श्रेष्ठ लोग थे उन वो आते थे, उनका था विद्वान श्रेष्ठ, ठीक है। राजा के निर्वाचन या पुनर्निर्वाचन में इसका महत्वपूर्ण योगदान था। समिति जो है इस ऋग्वेद में इसका उल्लेख नौ बार मिलता है। इसके अनुमान लगाया जा सकता है इसका महत्व सभा से अधिक था, ठीक है। इसलिए समिति को विश्व अथवा जनसाधारण की आवाज़ अभिव्यक्त करने वाली संस्था कहा गया है। इसकी तुलना आधुनिक लोकसभा से की जाती थी। तो आधुनिक, ये क्वेश्चन बन सकता है कि आधुनिक लोकसभा से किस ऋग्वैदिक काल की किस संस्था की तुलना की जाती है, तो समिति को, ठीक है। समिति किससे संबंधित है? आधुनिक लोकसभा से तुलना तुलनीय है। गढ़, गढ़ क्या है? ऋग्वेद के समय यह संभवतः एक जनसभा थी जिसमें कुलीन लोग शामिल थे। इसके मुखिया को गणपति कहा जाता था। परिषद, यह एक जनजातीय सैन्य सभा थी। नेक्स्ट है, अधोलिखित में से कौन वैदिक आर्यों की प्राचीनतम संस्था थी? तो विदत थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस संस्था में स्त्रियों के भाग लेने के उल्लेख प्राप्त होते हैं? तो विदत में भाग ले सकती थी स्त्रियां और इनका इसका उल्लेख भी है, ठीक है, लेकिन सभा में नहीं था, ध्यान रखना ये चीज़। उत्तर वैदिक युग में उत्तरी बिहार के आर्यीकरण का श्रेय किसे जाता है? तो किसे जाता है? विदेह माधव को, उत्तरी बिहार के आर्यीकरण का श्रेय, ठीक है। अच्छा, उत्तर वैदिक काल में आर्यों के उत्तरी बिहार के आर्यीकरण का वर्णन शतपथ ब्राह्मण। अच्छा, सत, जो विदेह माधव की कथा का वर्णन है ना, ये जो है ये शतपथ ब्राह्मण में ही मिलती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि विदेह माधव की कथा जो है वो कहाँ पे है? तो शतपथ ब्राह्मण है। इसके अनुसार विदेह माधव वैश्वानर अग्नि को मुख में धारण किया, सब कुछ जलता हुआ पूर्व दिशा की ओर बढ़ा और उसके पीछे पीछे उसका पुरोहित गौतम राहुगढ़ चला। वह सदानीरा, जो गंडक नदी होती है उसको बोलते थे प्राचीन में सदानीरा, के तट पर गया। यही आर्यों की पूर्वी सीमा हो गई और उसका आर्यीकरण किया। वैदिक साहित्य में कुरु, पांचाल, मत्स्य को ब्रह्मर्षि देश कहा गया। तो ब्रह्मर्षि देश कौन कौन से कहलाते थे? कुरु कहलाता था, पांचाल कहलाता था, मत्स्य मतलब ये पश्चिम पश्चिमोत्तर वाले जो देश थे वो कह सकते हैं।
कुरु, पांचाल, मत्स्य। मत्स्य तो ये राजस्थान वाला क्षेत्र हो जाएगा ना। डॉक्टर राजवली पांडे कौशल काशी विदेह को आर्य संस्कृति की सीमा बताते हैं, उसे मध्य देश कहते हैं, ठीक है। ब्रह्मर्षि देश कुरु, पांचाल, मत्स्य और मध्य देश क्या था? कौशल, काशी, विदेह। उत्तर वैदिक काल में आर्यों को भारतीय भूगोल के किस अंश की जानकारी नहीं थी? तो समुद्रों का तो जिक्र था, हाँ, कृष्णा नदी घाटी तक दक्षिण भारत की, ठीक है। बाकी संपूर्ण नदी घाटी यहाँ पे तो बसे ही हुए थे, हिमालय के विभिन्न पर्वत शिखर के और समुद्रों की भी जानकारी का कहीं कहीं उल्लेख है, ठीक है। उत्तर वैदिक काल का समय एक हज़ार ईसा पूर्व से छः हज़ार ईसा पूर्व तक था। इस समय आर्य सभ्यता का प्रसार विंध्य पर्वत के दक्षिण में नहीं हो पाया था। किसी भी वैदिक ग्रंथ में हमें दक्षिण के राज्यों का उल्लेख नहीं मिलता है। शतपथ ब्राह्मण में पूर्वी और पश्चिमी समुद्रों का उल्लेख हुआ है। तो समुद्र का उल्लेख कहाँ मिला है? ये मिला है शतपथ ब्राह्मण में, ठीक है। शतपथ ब्राह्मण में मिला है समुद्रों का उल्लेख, पूर्वी और पश्चिमी। निम्नलिखित में से कौन वैदिक समाज में प्रचलित नहीं था? विधवा विवाह, बहुपत्निकता और प्रेम विवाह, सती प्रथा। तो सती प्रथा नहीं थी, सती प्रथा नहीं होती थी, बाकी और सभी था। वैदिक समाज में सती प्रथा का प्रचलन नहीं था। भारतीय मुख्यतः हिंदू समाज में सती प्रथा का उद्भव यद्यपि प्राचीन काल में माना जाता है, तथापि इसका व्यापक रूप में प्रचलन पूर्व मध्यकाल में हुआ। सती प्रथा का पहला अभिलेखीय साक्ष्य जो मिलता है एरण अभिलेख से मिलता है, ठीक है, सती प्रथा का। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य क्या है? पंद्रहवीं शताब्दी में कश्मीर के शासक शाहिमीर सिकंदर ने इस प्रथा को बंद करवा दिया था, ठीक है। तो कश्मीर के शासक थे जो शाहिमीर वंश के सिकंदर, इन्होंने बंद कराया था सती प्रथा को वहाँ पे, ठीक है। मुगल शासक अकबर व पेशवाओं के अतिरिक्त पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क ने भी इस प्रथा पर रोक, रोक लगाई थी। ब्रिटिश भारत में कुछ गवर्नर जनरल जैसे लॉर्ड कॉर्नवालिस एवं लॉर्ड हेस्टिंग ने इस दिशा में कुछ प्रयत्न किए। बाद में जो लॉर्ड विलियम बेंटिक आते हैं उन्होंने अठारह सौ उनतीस में इसको खत्म किया और जो इसकी धारा थी सत्रह, इसके तहत इसमें खत्म कर दिया गया। और सहयोग किसने किया था इसमें मुख्य इनका योगदान था तो वो थे राजा राम मोहन राय, ठीक है। दस राजाओं के युद्ध का विजयी राजा सुदास निम्नलिखित में से किस जन से संबंधित था? तो राजा सुदास थे त्रित्सु, ठीक है। जो दसरा का युद्ध होता था उसको बोलते थे दस राजाओं का युद्ध। इसका उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। इस युद्ध में एक तरफ पुरु नामक आर्य कबीला और उसके सहयोगी जिनके सलाहकार ऋषि विश्वामित्र थे, और दूसरी ओर भरत नामक समुदाय था जिसका नेतृत्व त्रित्सु नामक कबीले के राजा सुदास कर रहे थे, जिनके प्रेरक ऋषि वशिष्ठ थे। दसरा के युद्ध में सुदास की विजय हुई थी, जिसके जो प्रेरक कौन थे? वशिष्ठ थे। कालांतर में भरतों और पुरुओं के बीच मैत्री हो गई और कुरु नाम से एक नया कुल बन गया। नेक्स्ट, दस राजाओं के युद्ध में भरतों का पुरोहित कौन था? तो वशिष्ठ थे।
और जीत भी इन्हीं की हुई थी। दस राजाओं के विख्यात युद्ध में निम्नलिखित कौन विजयी हुआ था? तो सुदास हुआ था या हुए थे। दसरा युद्ध, दस राजाओं का युद्ध परुष्णी नदी, आधुनिक जो रावी नदी के तट पर लड़ा गया था और कहाँ पर कौन से उल्लेख में है? ऋग्वेद के सातवें मंडल में, ठीक है, जिसमें भरतों ने राजा सुदास ने उन विरोधी जात, जातियों को हराया जिनमें परुष्णी नदी पर शिव पक्ष और उत्तर पश्चिम की सहयोगिनी जातियां मिली थी। भारत जन के लोगों ने इस युद्ध के बाद निश्चित रूप से अपनी प्रधानता आर्यजनों के बीच स्थापित की। नेक्स्ट है, वैदिक काल में दार्शनिक वाद विवादों की एक कुशल वक्ता थी, तो कौन थी? गार्गी थी। गार्गी कुशल वक्ता थी, ठीक है। वैदिक काल में जो गार्गी दार्शनिक वाद विवादों की कुशल वक्ता थी, उसका वर्णन बृहदारण्य उपनिषद में हुआ है, ठीक है। तो ये आता है कि याज्ञवल्क्य और गार्गी का जो संवाद हुआ था तो ये कहाँ पे उल्लेख है? तो बृहदारण्यक उपनिषद में उल्लेख है। और महर्षि याज्ञवल्क्य की दो पत्नियां थी, एक तो मैत्रेयी थी, दूसरी कात्यायनी थी, ठीक है। ऋग्वेद में लोपामुद्रा, घोषा, अपाला, सिक्ता, विश्वनारा, विश्ववारा जैसी विदुषी स्त्रियों का उल्लेख है। इन विदुषी स्त्रियों को ऋषि कहा गया है। इन विदुषी स्त्रियों ने अनेक ऋचाओं की रचना भी की थी। लोपामुद्रा जो थी वो अगस्त ऋषि की पत्नी थी, ठीक है। निम्नलिखित विदुषी स्त्रियों में से किसका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है? तो अपाला का मिलता है ऋग्वेद में उल्लेख। बाकी ये जो बताई गई हैं कात्यायनी और मैत्रेयी तो याज्ञवल्क्य की पत्नी थी, गार्गी से उनका संवाद हुआ था। और किस उपनिषद में याज्ञवल्क्य और मैत्रेयी का दार्शनिक संवाद वर्णित है? तो मैत्रेयी का या फिर गार्गी, चलो बृहदारण्यक में है इसमें, तो इसी में याज्ञवल्क्य का है। बृहदारण्यक उपनिषद के दूसरे, तीसरे और चौथे अध्याय में याज्ञवल्क्य की दार्शनिक महत्ता और सिद्धांतों का परिचय प्राप्त होता है। उनमें से दूसरे अध्याय में याज्ञवल्क्य का अपनी ब्रह्मवादिनी पत्नी मैत्रेयी तत्व ज्ञान पर संवाद प्राप्त है। तीसरे अध्याय में विदेह देश के राजा जनक राजा के दरबार में उनके द्वारा अनेकानेक तत्व ज्ञानियों से हुए वाद विवादों की जानकारी दी गई है। और चौथे अध्याय में स्वयं राजा जनक ने जनक से हुए इनके तत्वज्ञान पर संवाद प्राप्त है, ठीक है। नेक्स्ट है, आध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद जो है वो किस उपनिषद से प्राप्त होता है? यम नचिकेता जो है वो कठोपनिषद में था, ठीक है, सी हो जाएगा। कठोपनिषद में यम और नचिकेता का संवाद उल्लिखित है, जिसमें आचार्य यम ने नचिकेता को उपदेश दिया है, ना इस आत्मा का कभी जन्म होता है, ना ही इसकी कभी मृत्यु होती है, यह अजन्मा, नित्य और शाश्वत है। कठोपनिषद कृष्ण यजुर्वेद का उपनिषद है। तो यम और नचिकेता की तो आपने देखा ही होगा कि वो एक जो बहुत फेमस पिक है जिसमें यम खड़े हुए हैं और जो नचिकेता हैं वो शंकर भगवान की जो पिंडी है उस उसको उसको गले लगाए हुए हैं। तो यही वाली कहानी।
नचिकेता आख्यान किस उपनिषद से मिलता है? कठोपनिषद से मिलता है। यम नचिकेता की कथा किस ग्रंथ में उल्लिखित है? तो ये कठोपनिषद में है। ऋग्वेद के किस देवता को असुर उपाधि दी गई है? तो असुर उपाधि किसको दी गई है? ये दी गई है वरुण को। ठीक है, कैसे? ऋग्वैदिक आर्यों का प्रारंभिक जीवन कबायली था, अतः इनके देवता भी प्राकृतिक शक्तियों के प्रतीक थे। यास्क ने, जो निरुक्त के प्रणेता थे, यास्क थे ना, उन्होंने अपने ग्रंथ निरुक्त में ऋग्वैदिक देवताओं की मंडली बनाई है, जिसमें से जिनकी संख्या कितनी है? तैंतीस, इसीलिए कहा जाता है तैंतीस कोटि देवता। ठीक है, इन्हें आकाश, अंतरिक्ष देवता के पृथ्वी के देवता के रूप में विभाजित किया गया है। ऋग्वैदिक देव मंडल का तीसरा प्रमुख देवता वरुण था, जो जलनिधि का प्रतिनिधित्व करता था। वरुण को ऋतस्य गोपा कहा गया है, अर्थात वह प्राकृतिक घटनाक्रम का संयोजक समझा जाता था। इसे ईरानी ग्रंथ में असुर भी कहा गया है। ईरानी ग्रंथ जिंद अवेस्ता में जिस अहुर मज़दा का वर्णन मिलता है वह असुरों का ही देवता था। तो इसमें क्या था? तो इसे जो वरुण थे उन्हें ईरानी ग्रंथ में असुर कहा गया है। उसमें क्या था कि जिंद अवेस्ता में जो अहुर मज़दा था उसका वर्णन मिलता है, वह असुरों का ही देवता था। नेक्स्ट है, वरुण को ईरानी ग्रंथ जिंद अवेस्ता में अहुर मज़दा कहा गया है। ऋग्वैदिक आर्यों का सबसे महत्वपूर्ण प्रतापी देवता इंद्र था और ऋग्वैदिक का पहला मंत्र ही अग्नि की स्तुति में प्रारंभ हुआ है। तो सबसे अधिक मंत्र तो इंद्र को दिए गए हैं, सेकंड नंबर पे अग्नि है, लेकिन जो पहला मंत्र है वो किसको समर्पित है? वो अग्नि को है। और अहुर मज़दा किस में है? तो ईरानी ग्रंथों में जो वरुण देवता है उन्हें कहा गया है। वैदिक काल में किसको जल देवता माना जाता था? तो वरुण को माना जाता है। वैदिक नदी कुभा का स्थान निर्धारित होना चाहिए, तो कहाँ पे है? काबुल नदी कहाँ पे है? अफगानिस्तान में, तो वही होगा। ऋग्वैदिक में उल्लिखित कुभा, काबुल, कुर्रू, कुर्मू, कुर्रम, गोमती, गोमल एवं सुबालु स्वात नदियां अफगानिस्तान में बहती थी। इन नदियों के उल्लेख से स्पष्ट होता है कि आर्यों का अफगानिस्तान के साथ गहन संबंध था। नेक्स्ट है, सतलज नदी का प्राचीन नाम क्या था? तो सतुद्री, और सतुद्री सतलज को कहते थे, बिपाशा ब्यास नदी को कहते थे, और ठीक है, ऋग्वेद में सप्त सैंधव प्रदेश की सात नदियों का उल्लेख होता है, सरस्वती, बिपाशा, पुरुषणी, वितस्ता, सिंधु, सतुद्री। ठीक है, सतुद्री और अस्किनी, अस्किनी कहते थे चुनाव नदी को। ठीक है, अस्किनी चुनाव नदी को ही बोलते थे ना। तो निम्नलिखित में से नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन पूर्व वैदिक काल में विनिमय का लोकप्रिय माध्यम था? तो विनिमय का माध्यम कौन था?
पूर्व वैदिक काल में गाय थी, गाय का बड़ा महत्व था, विनिमय का ही था, ठीक है। ऋग्वैदिक काल आर्यों का प्रारंभिक जीवन अस्थायी था, अतः उसके जीवन में कृषि की अपेक्षा पशुपालन का अधिक महत्व था। पशुओं में गाय की सर्वाधिक महत्ता थी। गाय की गणना संपत्ति से की जाती थी। व्यापार वस्तुता वस्तु विनिमय पर आधारित था। वस्तु विनिमय का एक लोकप्रिय माध्यम थी। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य क्या है? विनिमय के माध्यम से रूप में निष्क का भी उल्लेख हुआ है। निष्क कहते थे गले के हार को, ठीक है। बैकनाट सूदखोर वे ऋणनेता ऋणदाता थे जो अधिक ब्याज लेते थे, ठीक है। नेक्स्ट है, वैदिक यज्ञ परंपरा से होता का संबंध था, तो क्या था? ऋग्वेद से था। होता होता किससे था? ऋग्वेद से, अथर्वयु यजुर्वेद से और उद्गाता सामवेद से। ऋग्वैदिक आर्यों का सबसे प्राचीन ग्रंथ ऋग का अर्थ होता है छंदोबद्ध रचना या श्लोक। ऋग्वेद के सूक्त विविध देवताओं की स्तुति करने वाले भाव से भरे गीत हैं। इनमें भक्ति भाव की प्रधानता है। ऋग्वेद के ज़्यादातर मंत्र देवाहन से संबंधित हैं। ऋग्वेद के मंत्रों का उच्चारण करके जो पुरोहित यज्ञ संपन्न कराता था उसे होता कहा जाता था। ऋग्वेद के तीन पाठ मिलते हैं। साकल में दस सत्रह हैं, बालखिल्य जो है इसकी शाखा उसमें ग्यारह है, तो टोटल मिला के कितने हो गए? टेन ट्वेंटी एट, ठीक है। बास्कल इसमें छप्पन सूक्त हैं, परंतु यह उपलब्ध नहीं है। वेदों का संकलन महर्षि कृष्ण द्वैपायन ने किया है, इसलिए इनका एक नाम वेद व्यास भी है। अर्थ अथर्ववेद इसमें सम्मिलित नहीं है क्योंकि इसमें यज्ञ से भिन्न लौकिक विषयों का वर्णन है। बालखिल का संबंध किस वेद से है? तो ऋग्वेद से है, जिसमें ग्यारह सूक्त थे। चार वर्णों का उल्लेख प्रथम बार कहाँ मिलता है? तो ऋग्वेद के दसम मंडल में जो पुरुष सूक्त था ना, उसमें मिलता है। इसमें चार वर्णों का क्या है? ऋग्वेद के दसवें मंडल में वर्णित पुरुष सूक्त में चार वर्णों का, चारों वर्णों की उत्पत्ति का वर्णन मिलता है। इसमें कहा गया है कि ब्राह्मण विराट पुरुष के मुख से, क्षत्रिय उनकी भुजाओं से, वैश्य उनकी जांघों से और शूद्र उनके पैरों से उत्पन्न हुआ है, ठीक है। अन्य तथ्य क्या है? नियोग प्रथा से उत्पन्न संतान क्षेत्रज कहलाती थी। जो कन्याएं जीवन भर कुंवारी रहती थी उन्हें अमाजू कहा जाता था। तो ये हम लोग यहीं पे इस वीडियो को समाप्त करते हैं। बाकी नेक्स्ट जो रिमेनिंग क्वेश्चन है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। और वीडियो आपको अच्छे लग रहे हो तो प्लीज़ लाइक करिए, हमारे चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। और भी आपको हिस्ट्री के या फिर घटना चक्र का देखना है या फिर नेट के paper, previous year paper, paper one का देखना है तो हमने बना रखे हैं वीडियो, तो आप जाके देख सकते हैं। धन्यवाद।